हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी बेहतरीन Application के बारे में बताने वाला हूं, जहां पर दोस्तों इस Application का यूज़ करके आप अपने मोबाइल फ़ोन के पूरे के पूरे Look को चेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा कमाल का, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देता है। दोस्तों यहाँ पर इस Application का यूज़ करके आप अपने मोबाइल फ़ोन की जो स्क्रीन होती है उसकी बॉर्डर पर यहाँ पर एक LED light लगा सकते हैं, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा कमाल का दिखाई देता है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर ये मेरे मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर कि देख सकते हैं यहाँ पर ये जो बॉर्डर है यहाँ पर इस तरीके का LED चल रहा है रनिंग करता हुआ, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा कमाल का दिखाई दे रहा है, खूबसूरत दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके का LED light आप भी अपने मोबाइल फ़ोन की बॉर्डर पर लगा सकते हैं, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देता है। इससे आपका जो मोबाइल फ़ोन का Look है वो पूरी तरह से चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके की LED light अगर आप भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर यूज़ करना चाहते हैं तो कौन सी है ये Application और किस तरीके से इस Application का यूज़ आप भी अपने फ़ोन पर कर पाएंगे, तो सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। बिना स्किप करे शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो के नीचे ये लाइक बटन होता है, इसको दबाकर वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे ये लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होता है, इसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में इस घंटी वाले बटन को ज़रूर से दबा दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। इससे क्या होगा कि जब भी कोई नई वीडियो आएगी तो वो आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो इसके लिए आपको आपके मोबाइल फ़ोन पर एक Application को डाउनलोड करने की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन पे कि यह है वो Application. तो पहले मैं इस Application का आपको यूज़ बता देता हूँ, इसके अंदर आपको क्या क्या सेटिंग करनी होती है ये बता देता हूँ। इसके बाद में मैं आपको बताऊँगा कैसे और कहाँ से इस Application को आप भी अपने फ़ोन पर डाउनलोड कर पाएंगे। तो जब आप इस Application को पहली बार इस तरह से ओपन करेंगे तो यहाँ पर यह Application आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगी। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है एक्टिवेट, तो आपको यहाँ पर एक्टिवेट पर टच कर देना है। इस तरीके का आपको दिखाई देगा आपका मोबाइल फ़ोन पे स्क्रीन पे। तो देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है सेट वॉलपेपर, तो सेट वॉलपेपर पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके का आपको यहाँ पर सेटिंग दिखाई देगी। तो देख सकते हैं लिखा है एनिमेशन स्पीड, यानी कि ये जो LED चल रही है अभी बहुत ही स्लो चल रही है, तो आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इसको फुल कर देता हूँ इस तरीके से। इसके बाद देख सकते हैं लिखा है बॉर्डर थिकनेस, तो यहाँ पर आप कितनी थिकनेस रखना चाहते हैं इसकी, तो ये इस तरीके से आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं कितना इसको थिक रखना है। तो यहाँ पर मैं इसको इस तरीके से इतने पे सेट कर लेता हूँ। इसके बाद आप देखेंगे अभी जो इस तरीके से कॉर्नर है ये इस तरीके से कर्व है, तो हमको इसको एकदम स्क्वायर में कर देना है। तो देख सकते हैं इस तरीके से टॉप वाला जो है इसको टॉप का ऊपर का है इसको कॉर्नर देखिए कर दिया हमने। इसके बाद नीचे की तरफ का भी अभी कर्व है तो इसको भी हमको इस तरीके से बिल्कुल इसको स्क्वायर कर देना है। इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर ये नॉच दिखाई दे रहा है। तो अगर आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर ये नॉच डिस्प्ले पे है तो ठीक है। अगर आपका मोबाइल फ़ोन प्लेन है मेरे मोबाइल फ़ोन की तरह, तो यहाँ पर ये देख सकते हैं नीचे की तरफ में नॉच इनेबल है, तो आपको इसको इस तरीके से ऑफ कर देना है। तो जैसे ही आप ऑफ करेंगे तो इस तरीके का एकदम स्क्वायर शेप में ये LED आ जाएगी। तो इस तरीके से यहाँ पर दोस्तों इस Application का यूज़ करके आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर बॉर्डर लाइट को सेट कर सकते हैं, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देता है। तो चलिए अब बता देता हूँ किस तरीके से इस Application को आप अपने फ़ोन पे डाउनलोड कर पाएंगे। तो इसके लिए दोस्तों फ़िलहाल आप ये जो वीडियो देख रहे हैं, वीडियो के नीचे वीडियो का नाम लिखा होता है टाइटल, वीडियो के नाम पर टाइटल पर इस तरह से टच करना है, नीचे की तरफ में आना है, यहाँ पर लिखा हुआ मिलेगा Download App, नीले कलर की आपको एक लिंक दिखाई देगी। तो जैसे ही आप इस नीले कलर की लिंक पर टच करेंगे तो ये जो Application अभी मैंने आपको बताई इसको डायरेक्टली आप अपने मोबाइल फ़ोन पे डाउनलोड कर पाएंगे। तो अभी के लिए दोस्तों वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय माता दी।